नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आज आपके सम्मुख उपस्थित हुई हूँ वृश्चिक राशि का मई 2019 का राशिफल लेकर। इस वीडियो में हम विचार करेंगे कि मई 2019 में वृश्चिक राशि के जातकों के लिए गोचर कैसा है, कौन सा ग्रह शुभ है, कौन सा ग्रह अशुभ। सर्वप्रथम मैं आपको स्पष्ट कर दूँ, ये केवल एक साधारण गोचर फल है जो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, जो आपको बताएगा कि आपकी राशि के लिए इस समय कौन सा ग्रह नेगेटिव चल रहा है, कौन सा पॉजिटिव। आपकी जन्म कुंडली के अनुसार इसका फल क्या होगा, इसको जानने के लिए आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन किया जाना जरूरी है, जिसमें चल रही दशा या अंतर्दशा के अनुसार ही आपको फल मिलेगा। आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो वृश्चिक राशि का मई 2019 का राशिफल, जो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। ये आपके सम्मुख वृश्चिक राशि की कुंडली है। वृश्चिक राशि यानी आठ नंबर की राशि, जिसका स्वामी होता है मंगल। जिन दर्शकों की कुंडली में आठ नंबर की राशि में चंद्रमा बैठा है, उन सभी की वृश्चिक राशि है। इस समय जो ग्रह गोचर देखें तो वृश्चिक राशि में गुरु चल रहे हैं, धनु राशि में शनि चल रहे हैं और उनकी केतु के साथ युति है। चौदह मई तक सूर्य, बुध व शुक्र जो है आपके छठे भाव में चल रहे हैं मेष राशि में। उसके बाद आगे चल के सूर्य बुध आपके सप्तम भाव में आ जाएँगे वृषभ राशि में, और मिथुन राशि में मंगल व राहु की युति चल रही है आपके अष्टम भाव में। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो महत्वपूर्ण बात है मई के महीने में जो इंपॉर्टेंट घटना हुई है वो ये है कि इस मई माह में शनि व गुरु दो बड़े ग्रह ब्रह्मांड के वो वक्री हो गए हैं। शनि जो एक राशि में ढाई वर्ष तक रहते हैं और गुरु जो एक राशि में तेरह महीने तक रहते हैं, वो इस समय वक्री हो गए। वक्री होने का अर्थ क्या होता है? वक्री होने का यह अर्थ होता है कि जब सूर्य सूर्य से किसी ग्रह की दूरी पड़ जाती है, सूर्य से किसी ग्रह की, कोई ग्रह सूर्य से सात या आठ भाव दूर चला जाता है तो वह ग्रह क्या वक्री हो जाता है। और वक्री होने से ग्रह इतना प्रभावशाली हो जाता है कि वो जिस राशि में तो बैठा है उसकी पिछली राशि का भी फल देने लगता है। जैसे एक शनि है, शनि वैसे तो अगर जिस भाव में बैठा है और तीन भावों को देखेगा तो चार भाव का फल देगा, पर अब क्योंकि वो वक्री हो गया तो वो चौथे भाव में एक भाव में और बैठेगा तो उस तरीके से आठ भावों का फल देगा। तो वक्री ग्रह और प्रभावशाली होता है। अब आपकी कुंडली में क्या हुआ कि गुरु जो है वृश्चिक राशि में चल रहे हैं, तो अभी तो गुरु वृश्चिक राशि में बैठे थे और आपके पंचम को देख रहे थे, सप्तम को देख रहे थे, नवम को देख रहे थे। अब गुरु वृश्चिक राशि के में वक्री हुए हैं तो गुरु अब पिछले भाव का भी फल देंगे, तुला राशि का। अब गुरु जब तुला राशि का फल देंगे तो गुरु आपके चतुर्थ को भी देखेंगे, आपके छठे को भी देखेंगे और आपके सप्तम को भी देखेंगे। इस प्रकार गुरु इतनी प्रभावशाली हो गए, तो यानी वक्री होने से ग्रह और प्रभावशाली हो जाता है। अब यह होता है कि जो शुभ ग्रह है वो तो प्रभावशाली हो जाता है, शुभता की ओर बढ़ता है। जैसे गुरु जो है आपका वृश्चिक राशि वालों का गुरु जो है आपका धन भाव का स्वामी है, कुटुंब भाव का स्वामी है, आपकी संपत्ति का स्वामी है और आपके पंचम भाव का स्वामी है, यानी विद्या बुद्धि संतान का।
ये तो आपके लिए शुभ हो जाएगा और क्योंकि इसकी दृष्टि संबंध आपके सप्तम भाव से भी है और आपके भाग्य भाव से भी है तो आपको इन सभी भावों के संबंध में शुभ फल मिलेंगे, क्योंकि ये वक्री होने से और शुभ हो गया। पर शनि शनि जो कि आपके कुटुंब भाव में बैठा है, वो धनु राशि में वक्री हुआ है तो शनि और नेगेटिव है। कहते हैं कि धनु राशि में जब शनि वक्री हो जाता है तो और नेगेटिव हो जाता है। अब शनि जो है किन भावों का स्वामी है? आपके तीसरे भाव का, चौथे भाव का। तीसरे भाव से विचार करते हैं आपके पराक्रम का, आपके मित्रों का, आपकी सोशल कनेक्टिविटी का। चतुर्थ भाव से विचार करते हैं माता के स्वास्थ्य का, सुख संपत्ति का, जीवन में सुख सुविधाओं का, मन की शांति का। अब आपको ये जब तक शनि वक्री रहेगा, आपकी लोगों से कनेक्टिविटी कम हो सकती है, कोई आपको हानि पहुँचाने की कोशिश कर सकता है, कोई मित्र आपका शत्रु बन सकता है, आप मन में सुख संतोष की कुछ कमी अनुभव करेंगे। तो ये तो है गुरु व शनि का नेगेटिव और पॉजिटिव इफेक्ट। गुरु तो आपके लिए पॉजिटिव इफेक्ट देगा और शनि आपके लिए नेगेटिव हो जाएगा। अब ओवरऑल हम देखें कि वृश्चिक राशि वालों को मई के महीने में क्या मिलने वाला है। सबसे पहले पॉजिटिव बात कि आपका धनेश गुरु पॉजिटिव हुआ है वक्री होकर, तो गुरु व बुध का दृष्टि संबंध बन रहा है। कैसे कि गुरु वक्री हो गया तो गुरु यहाँ पे आ गया, वक्री होने से यहाँ का प्रभाव देगा और गोचर में बुध आपका यहाँ चल रहा है, तो गुरु और बुध का दृष्टि संबंध यहाँ हुआ। उसके बाद बुध आपका सप्तम भाव में चला जाएगा, तब भी गुरु और बुध का दृष्टि संबंध होगा। गुरु तो आपका धनेश है और बुध जो आपका लाभेश है, तो आप वृश्चिक राशि वालों के लिए धन की बड़ी उत्तम स्थिति है। साथ ही 14 मई तक सूर्य जो आपके मेष राशि में रहेगा, तो आपके लिए काम के लिए, विशेषकर आप सरकारी नौकरी में हैं, सरकार से जुड़े काम करते हैं, काम में सफलता मिलती दिखाई दे रही है आपको। और साथ ही एक विशेष बात यह है कि गुरु आपके द्वादश भाव में बैठकर जब छठे को देख रहा है, द्वादश भाव से छठे भाव को देख रहा है, तो आपका छठा भाव देखिए बड़ा मुखर हो गया। इसमें सूर्य भी बैठ गए, बुध भी बैठ गए, शुक्र भी बैठ गए। जब छठे भाव में शुक्र जैसा ग्रह बैठ जाता है तो सबसे नेगेटिव बात जो होती है कि आपके शत्रु पैदा हो जाते हैं। शत्रु ऐसे पैदा हो जाते हैं कि वो कहते हैं ना, कई बार आपने किसी को कंकर मारा, वो आपको मारने को तैयार हो गया, यानी कंकर मार के भी आप शत्रु पैदा कर लें, वो स्थिति शुक्र के छठे भाव में बैठने से हो जाती है। तो आपके शत्रुओं में तो काफी वृद्धि होने वाली है, इसलिए आप शत्रुओं से सावधान हो जाइए। इसके अलावा क्योंकि गुरु आपके देख रहा है, आपको धन की पोजीशन अच्छी है तो हो सकता है तो आप ऋण ले सकते हैं। ऋण लेने के लिए आप, अगर आप काफी समय से ऋण का प्रयास कर रहे थे, आपकी वृश्चिक राशि है तो आपको ऋण मिल सकता है। पर साथ ही आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि हेल्थ के भाव में सूर्य, बुध व शुक्र बैठे हैं और अपने शत्रुओं से सावधान रहना पड़ेगा। साथ ही क्योंकि आपके वैवाहिक जीवन का जो ये जो सप्तम भाव है, इसमें आगे चलकर अष्टमेश बुध आ जाएंगे, तो आपको वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी सावधानी बरतनी है। क्योंकि आगे चल के देखिए कि शनि जो है वृश्चिक राशि धनु राशि में वक्री हुए हैं, तो आगे चल के शनि यहाँ से इफेक्ट देंगे, आपके लगन पे बैठ के आपके सप्तम भाव को इफेक्ट देंगे। तो शनि और सूर्य का दृष्टि संबंध और उनका बुध से दृष्टि संबंध आपके वैवाहिक जीवन में आपको कोई प्रॉब्लम डाल सकता है। साथ ही एक महत्वपूर्ण बात कि शनि आपके धन भाव में वक्री हुए हैं और केतु के साथ युति हुई है, इसलिए अगर आप कोई व्यापार करते हैं तो मैं आपको सलाह दूंगी आप किसी भी बड़े निवेश को करने से बचें।
और कहीं बहुत बड़ी करने की ज़रूरत है, बहुत महत्वपूर्ण ज़रूरत है तो खूब सोच विचार कर प्लानिंग करने के बाद बढ़े, क्योंकि धन भाव में जब ऐसा शनि बैठा होता है तो अचानक ही आपको हानि करा सकता है। जहाँ गुरु तो वक्री होकर आपके लिए शुभ हो गए, वहाँ शनि वक्री होकर लिए आपके लिए नेगेटिव हो गए। और गुरु इस बात का संकेत दे रहे हैं कि आप सुख सुविधा में बहुत खर्चा करेंगे और गुरु की दृष्टि क्योंकि आपके चतुर्थ स्थान पर आ रही है तो हो सकता है मकान में इन्वेस्ट करने के दिमाग आ जाए आपके बात में कि हम मकान में इन्वेस्टमेंट करें। ये तो था राशि से। अब मैंने ये बताया है कि जिन लोगों का जन्म नक्षत्र विशाखा, अनुराधा या ज्येष्ठा होता है तो उनकी वृश्चिक राशि होती है। इसका अर्थ यह है कि विशाखा नक्षत्र का मत, मतलब अगर आपका विशाखा नक्षत्र में जन्म हुआ है, इसका मतलब जन्म के समय आपको गुरु की दशा मिली। अगर आपका अनुराधा नक्षत्र में जन्म हुआ है तो जन्म के समय आपको शनि की दशा मिली। और अगर आपका ज्येष्ठा नक्षत्र में जन्म हुआ है तो जन्म के समय आपकी बुध की दशा मिली। इसके अकॉर्डिंग इस गोचर का क्या फल है, ये मैंने बताने की कोशिश करी है कि अगर आपका अनुराधा नक्षत्र में जन्म हुआ है और जन्म के समय आपको शनि की दशा मिली है तो इस समय जो गुरु और शनि, इस समय गुरु और शनि जिस नक्षत्र में चल रहे हैं, जैसे गुरु ज्येष्ठा में चल रहा है और शनि पूर्वाषाढ़ में चल रहा है, वो दोनों आपके लिए पॉजिटिव है नक्षत्र के अकॉर्डिंग। नक्षत्र के अकॉर्डिंग गुरु और शनि आपके लिए पॉजिटिव है, बशर्ते आपकी वृश्चिक राशि है और जन्म आपका अनुराधा नक्षत्र में हुआ हो। लेकिन अगर आपका जन्म ज्येष्ठा में या विशाखा नक्षत्र में हुआ है तो गुरु व शनि का जो भ्रमण है वो इतना पॉजिटिव नेगेटिव जो है नक्षत्र के हिसाब से इतना पॉजिटिव नहीं है, थोड़ी थोड़ी नेगेटिविटी आपको रहेगी। तो आप अपनी कुंडली का अवलोकन करवा लें, किसी जोशी से दिखवा लें कि, कि आपका चंद्रमा किस नक्षत्र में बैठा है। अगर आपकी वृश्चिक राशि है और चंद्रमा ज्येष्ठा या विशाखा नक्षत्र में बैठा हुआ है तो आपको सावधानी रखने की जरूरत है। इसके साथ गुरु आपको प्रयास कराएगा कि आप मकान ले लें, आपको नया वाहन ले सकते हैं, पर साथ ही आपको अपनी माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। शनि की दृष्टि भी पड़ रही है और गुरु की दृष्टि भी पड़ रही है। शनि यहाँ से दृष्टि दे रहे हैं, गुरु यहाँ से दृष्टि दे रहे हैं, तो माँ के माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, माता के स्वास्थ्य में कोई ऊपर नीचे हो सकता है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपने ज्योतिष में अगर थोड़ा सा जानकारी रखते हैं या किसी से पूछ सकते हैं कि आपकी कुंडली में ध्यान से देखिएगा कि सूर्य धनु राशि में और मिथुन राशि में तो नहीं है, आपकी कुंडली में जन्म का सूर्य। अगर जन्म का सूर्य धनु राशि में है या जन्म का सूर्य आपका मिथुन राशि में है तो आपको सावधानी रखनी है, खासकर कुटुंब के मामलों में, पैतृक संपत्ति के मामलों में, कोई वसीयत से जुड़े मामलों में, अपने शत्रुओं के संबंध में आपको सजग रहना है। और अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो भी आपको सजग रहने की जरूरत है, क्योंकि सूर्य के ऊपर धनु राशि में होने पे शनि व केतु का इफेक्ट आएगा तो सूर्य नेगेटिव हो जाएगा। और सूर्य अगर मिथुन राशि में हुआ आपका जन्म का सूर्य, तो उस पर मंगल व राहु का इफेक्ट आएगा तो वो भी आपके लिए नेगेटिव है। इस प्रकार जो वृश्चिक राशि वालों को जो सावधानी रखने की जरूरत है कि उनके कुटुंब में कोई विवाद हो सकता है, वाहन सावधानी से चलाएं, काम में अचानक बाधा आ सकती है, गुस्सा उनको अधिक आएगा क्योंकि मंगल अष्टम भाव में है। जब मंगल अष्टम भाव में हो तो वाहन सावधानी से चलाना चाहिए, कोई एक्सीडेंट हो सकता है। साथ ही पैतृक संपत्ति को लेकर कोई विवाद भी हो सकता है।
वृश्चिक राशि वालों को मैं एक सलाह दूँगी कि हो सके तो वो शनि के ये दस नाम मैं आपको बता रही हूँ, उनका जप करें। कि जितना शनि के नामों का जप करेंगे आपकी जो शनि की नेगेटिविटी है वो कम होगी। ये नाम है रविज, यम, कृष्ण यम, छाया सुनु, सौरी, शनि, छायात्म, पंगु, असित, अकिरमंद। अब मैं बताती हूँ कि वृश्चिक राशि वाले दर्शकों के लिए मई 2019 में शुभ तिथियाँ कौन सी हैं जब उनका चंद्रमा पॉजिटिव होगा। चंद्रमा कब पॉजिटिव होगा? या तो वृश्चिक का होगा, या मकर का, या मेष का, या वृषभ का, या सिंह का, या कन्या का। जब चंद्रमा पॉजिटिव होगा तो काम करने के लिए बहुत अच्छा समय होगा, क्योंकि चंद्रमा हमारा मन का कारक है, उससे हमारा मन पॉजिटिव होता है, सोच पॉजिटिव होती है, काम करने की हमारी कैपेसिटी भी बढ़ जाती है। वो तिथियाँ आप नोट करिए जिस दिन आपको किसी नए काम की शुरुआत करनी है, महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात करनी है, कहीं किसी यात्रा वगैरह पर जाना है, इन तिथियों को नोट करिए। वो है छः व सात मई, आठ व नौ मई, दस व पंद्रह मई, सोलह व सत्रह मई, अठारह व इक्कीस मई, बाईस व तेईस मई, छब्बीस व सत्ताईस मई आपके लिए महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं। अब मैं बताती हूँ कि वृश्चिक राशि के जातकों के लिए मई के माह में अशुभ तिथियाँ कौन सी हैं। वो अशुभ तिथियाँ तब होंगी या तो चंद्रमा आपका चौथे घर में बैठा कुंभ राशि में होगा, या चंद्रमा आपका मिथुन राशि में होगा, या तुला राशि में होगा। ऐसी स्थिति में चंद्रमा आपका चौथा, आठवां या बारहवां होगा। और ज्योतिष शास्त्र में कहते हैं कि अगर चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां हो तो किसी नए काम की शुरुआत ना करें, यात्राओं को टालें और महत्वपूर्ण निर्णय ना लें और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें और वाहन सावधानी से चलाएँ। तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए मई 2019 में महत्वपूर्ण तिथियाँ जिस दिन उनका चंद्रमा अशुभ होगा वो हैं एक व दो मई, ग्यारह व बारह मई, उन्नीस व बीस मई, अट्ठाईस व उनतीस मई। ये वो तिथियाँ हैं जब आपको सावधानी रखनी है। इस प्रकार दर्शकों, मैंने इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश करी है कि क्योंकि गुरु व शनि वक्री हो गए हैं, शनि वक्री होकर और अधिक पापी हो गया है और आपके तीसरे व चौथे भाव से संबंध रखता है और आपके संपत्ति के भाव में बैठा है, तो कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने से बचें। संपत्ति को लेकर परिवार में कोई विवाद हो सकता है, कुटुंब में कोई विवाद हो सकता है, हो सके तो प्रेम संबंधों को बना के चलें, आपस में कोई बड़ी लड़ाई झगड़ा या कुछ कोर्ट कचहरी के मामले में ना पड़े। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त करने से पहले आपसे प्रार्थना करती हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।